तो अगर आपने भी अपना पासपोर्ट का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर लिया है और आपके भी दिमाग में क्वेश्चन है कि अपॉइंटमेंट के दिन पासपोर्ट सेवा केंद्र में क्या होता है, वो आपसे क्या क्वेश्चन पूछते हैं, क्या document चेक करते हैं और अंदर का कंप्लीट प्रोसेस क्या होता है, तो आज आपको इस वीडियो में आपके सभी क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएंगे, कंप्लीट सॉल्यूशन मिल जाएगा और आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, जब आपका अपॉइंटमेंट का डे आता है उससे दो तीन दिन पहले ही आप अपने सारे ओरिजिनल document जो आपने फिल किए थे एप्लीकेशन फॉर्म में और उसकी ज़ेरॉक्स कॉपी आप एक जगह एक फ़ाइल बना के रख लें, ताकि उस दिन आपको कोई भी टेंशन या दिक्कत की सामना न करना पड़े। अब जब आपका अपॉइंटमेंट का डे आ चुका है, आप वहाँ पे जाते हो तो कोशिश करो कि जब आपका अपॉइंटमेंट का टाइम हो उससे पाँच दस मिनट पहले ही वहाँ पे पहुँच जाओ। वहाँ पे जो गार्ड्स होते हैं पासपोर्ट सेवा केंद्र पे, वो आपका अपॉइंटमेंट स्लिप देखते हैं, उसको आप मोबाइल में पीडीएफ भी दिखा सकते हो या उसका प्रिंट आउट भी दिखा सकते हो। जैसे ही आप गार्ड्स को अपॉइंटमेंट स्लिप दिखा के अंदर की तरफ जाते हो, वहाँ पे दो तीन काउंटर्स रहते हैं, वहाँ पे उसके कर्मचारी बैठे रहते हैं पासपोर्ट सेवा केंद्र के। वो आपसे आपका अपॉइंटमेंट स्लिप देखते हैं, आपके सारे ओरिजिनल documents मांगते हैं और जो आपका स्लिप रहता है अपॉइंटमेंट स्लिप, उसको जो बारकोड उस पर रहता है उसको वो स्कैन करते हैं अपने कंप्यूटर में और आपका सारा डॉक जो भी इंफॉर्मेशन रहता है वो उनकी स्क्रीन पे आ जाता है। उसके बाद वो आपको एक टोकन नंबर लिख के दे देते हैं और बोलते हैं अंदर जाने के लिए। अब यहाँ से आपका वेरिफिकेशन का प्रोसेस स्टार्ट होता है जब आपको टोकन नंबर मिल चुका है और आप अंदर की तरफ जाते हो। दोस्तों, जब आप अंदर जाते हो टोकन नंबर मिलने के बाद, तो वहाँ से आपको अब तीन काउंटर से गुजरना रहता है कंप्लीट प्रोसेस में वेरिफिकेशन के। सबसे पहले आप जब काउंटर नंबर वन पे जाते हो टोकन नंबर लेके, तो वहाँ पे जो जो भी कर्मचारी रहते हैं वो टीसीएस के कर्मचारी रहते हैं, वो गवर्नमेंट के नहीं रहते हैं, टीसीएस के रहते हैं, वही आपका सब कुछ वेरीफाई करते हैं अभी। तो जब पहले काउंटर पे आप जाते हो तो वहाँ पे जो भी कर्मचारी रहते हैं वो आपसे आपका सारा documents लेते हैं, उसको अपने कंप्यूटर में लेटर बाय लेटर मैच करते हैं, कहीं कुछ मिसमैच तो नहीं है, आपके document में कहीं कुछ मिसमैच तो नहीं है। सब कुछ वेरीफाई करने के बाद आपसे दोबारा री वेरीफाई करवाने के बाद कि देख लीजिए सब कुछ सही है, यही आपको जो भी इन्फॉर्मेशन अपने पासपोर्ट में चाहिए। इसके बाद वो आपके फिंगरप्रिंट्स लेते हैं, फिंगरप्रिंट्स लेते हैं और आपकी एक फ़ोटो खींचते हैं, और जो फ़ोटो खींची जाती है वो डीएसएलआर कैमरा से खींची जाती है, आधार कार्ड की तरह कोई लोकल कैमरे से नहीं खींची जाती है। तो आपकी फ़ोटो काफ़ी अच्छी आएगी, तो आप उसी हिसाब से वेल ड्रेस्ड होके भी जा सकते हो। अब यहाँ पे आपकी फ़ोटो ले ली गई है, आपका फिंगरप्रिंट ले लिया गया है, आपका जो भी document था उसको वेरीफाई कर लिया गया है, उस पर वो टिक करके और फिर आपको दूसरे काउंटर पे भेजा जाता है। वहाँ से वहाँ से भी जब आपका टोकन नंबर वही रहता है, फिर आप आगे जाते हो तो वहाँ पे एक स्क्रीन रहती है, एक वेटिंग एरिया भी रहता है। जब आपका टोकन नंबर आता है स्क्रीन पे तो आप दूसरे काउंटर पे जब जाते हो तो वहाँ पे जो ऑफिसर होते हैं वो थोड़े गवर्नमेंट ऑफिसर होते हैं और हाई रैंक के ऑफिसर होते हैं, वो टीसीएस के कर्मचारी नहीं होते हैं।
अब वो लोग अच्छे से आपका जो भी डॉक्यूमेंट था उसको दोबारा रीचेक करते हैं, वेरीफाई करते हैं, मतलब सब कुछ अच्छे से करते हैं, क्योंकि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। गवर्नमेंट ने उनको इसीलिए बैठाया है कि कोई भी गलत आदमी अपना पासपोर्ट बनवा के देश से बाहर ना जा पाए। तो इसलिए वो हाई रैंक के ऑफिसर होते हैं ना, अच्छे से सब कुछ चेक करते हैं। आपसे कुछ क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि आपका ग्रेजुएशन हो गया, हाई स्कूल, क्यों आप जाना चाहते हो बाहर, क्यों पासपोर्ट बनवा रहे हो। तो इस तरह के बेसिक नॉर्मल क्वेश्चन पूछते हैं लोग, कोई पर्सनल क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, ठीक है। वो लोग जब पूरा एकदम सेटिस्फैक्शन उनको हो जाता है कि हाँ सब कुछ सही है, फिर उस पर टिक करके आपको थर्ड काउंटर की तरफ जाने को कह देते हैं। फिर आपको वही करना है, एक वेटिंग एरिया रहता है, वहाँ पे एलसीडी स्क्रीन रहती है जहाँ पे कई सारे टोकन नंबर चल रहे होते हैं। तो जब आपका टोकन नंबर उसमें आता है आपको दिख जाएगा, और वहाँ पे एक एम्प्लॉय खड़े भी रहते हैं नाम बोलने के लिए, तो आपका नाम बोला जाएगा या टोकन नंबर आ जाता है। आप थर्ड काउंटर और फाइनल काउंटर की तरफ जाते हो। इन लोगों का भी बेसिक वही काम होता है, सब कुछ डॉक्यूमेंट्स फिर से रीवेरीफाई करते हैं, रीचेक करते हैं, और सब कुछ कंप्लीट होने के बाद वो लोग कंप्यूटर में उसको अपडेट कर देते हैं, डन कर देते हैं और एग्जिट लिख के आपके फॉर्म पे आपको जाने को कह दिया जाता है। तो दोस्तों यही पूरा complete A to Z process था पासपोर्ट सेवा केंद्र में एंटर से लेके एग्जिट करने तक का। बस यही रहता है। अगर आपका सारा document क्लियर है तो आपको टेंशन लेने की थोड़ी भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका जो वेरिफिकेशन है वो आराम से सक्सेसफुल हो जाएगा। और दोस्तों इसमें कंप्लीट टोटल 15 से 20 मिनट का ही समय लगता है, 20 मिनट से अधिक समय इसमें आपको नहीं लग सकता है। तो आधे घंटे में आपका टोटल प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा, आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। और जैसे ही आप गेट से एग्जिट करते हो, 4 से 5 मिनट के अंदर आपके मोबाइल पर मैसेज आता है कि आपका जो वेरिफिकेशन है वो सक्सेसफुल हो चुका है और आपका जो फाइल है, क्योंकि जब आप वहाँ पर जाते हो पासपोर्ट सेवा केंद्र में आपका सब कुछ वेरीफाई होने के बाद आपका एक फ़ाइल बन जाता है, फाइल नंबर जनरेट हो जाता है ऑनलाइन पासपोर्ट साइट पे। तो आपका जो अब वहाँ पे आपको मैसेज आता है कि आपका वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो चुका है और आपका ये फाइल नंबर वहाँ मैसेज में रहता है, ये पुलिस वेरिफिकेशन के लिए इनिशिएट कर दिया जाता है। फिर आप अपना आप घर जा सकते हो वहाँ से आराम से, और 3 से 4 दिन के अंदर आपको पुलिस वेरिफिकेशन के लिए थाने से कॉल आ जाता है या फिर वो लोग खुद आपके घर पे विजिट करते हैं। तो दोस्तों यही टोटल कंप्लीट प्रोसेस था पासपोर्ट सेवा केंद्र में जाने से लेके आने तक का। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पे आपको हर तरह के वीडियो मिलेंगे। अभी तो पासपोर्ट पे ही वीडियो आ रहे हैं, फ्यूचर में अभी कुछ दिन में यहाँ पे Aadhaar card, PAN card, driving licence, government scheme, policies, scholarship से भी रिलेटेड वीडियो यहाँ पे आएंगे। तो प्लीज़ दोस्तों आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Have a good day, tata, bye bye.